जिस तरह से इसके पहले भी उनके बंगले में आग किसने लगाई थी? तो जो ट्रैक रिकॉर्ड रहा है, बीजेपी की जो मंशा रही है क्षेत्रीय दलों को समाप्त करना, तो वो कर सकती है, ये अनुमान लगाया जा रहा है। और भादों के बाद वैसे भी एनडीए में भारी भगदड़ मचेगी। अब।
क्या सचमुच chirag paswan की पार्टी टूट जाएगी? chirag paswan के तीन सांसद चले जाएंगे बीजेपी के साथ या फिर विपक्ष के साथ, किसके साथ जाएंगे? चर्चा तेज है और इस चर्चा को खूब हवा दे रही है tejashwi yadav की आरजेडी। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है, मैं हूं अनुराग। chirag paswan की पार्टी के पांच सांसद हैं। लोकसभा चुनाव में chirag paswan ने बड़ी सफलता हासिल की, पांच सीटों पर चुनाव लड़े और पांचों सीटों पर जीत हासिल की। एक सीट पर खुद सांसद बने हाजीपुर से, दूसरी सीट पर जीजाजी को सांसद बनाया जमुई से अरुण भारती को, और उसके अलावा खगड़िया, समस्तीपुर और वैशाली, ये तीन सीटें भी जीत ली chirag paswan ने। यानी पांच सीटें मिली और पांचों सीट पर जीत हासिल की। हंड्रेड परसेंट का स्ट्राइक रेट रहा chirag paswan का। chirag paswan का रुतबा बढ़ गया, सियासी रुतबा कद भी बढ़ गया, केंद्र में मंत्री बन गए chirag paswan और केंद्र में काफी पावरफुल हो गए chirag paswan. केंद्र में उनकी बात सीधे सीधे पीएम नरेंद्र मोदी सुनने लगे। हाल के दिनों की अगर बात करें तो chirag paswan जिस तरह से केंद्र सरकार की योजनाओं का विरोध करने लगे तो वैसे में बीजेपी के कहीं ना कहीं आंखों की किरकिरी भी बन गए। जिस तरह से केंद्र सरकार ने कई सारे बिल लाए, लेकिन chirag paswan ने उसका विरोध भी किया, पुरजोर तरीके से विरोध किया और यहां तक कि आरक्षण के मसले पर chirag paswan विपक्ष के साथ भी खड़े हो गए। भारत बंद हुआ था तो chirag paswan साथ खड़े थे, ये भी देखने को मिला। chirag paswan यहां तक कि अपनी पार्टी के, अपने, अपने गठबंधन के पार्टी के ही सांसद से भिड़ गए, जीतन राम मांझी से। तो ऐसी स्थिति में लगातार असहज स्थिति एनडीए के अंदर बनती चली जा रही है और chirag paswan के बारे में ये चर्चा अब होने लगी कि chirag paswan की पार्टी टूट जाएगी। वैसे chirag paswan की पार्टी पहले भी टूट गई थी, आपको याद होगा जब चाचा पशुपति कुमार पारस सांसदों के पांच सांसदों के साथ अलग हो गए थे और chirag paswan अलग थलग पड़ गए थे। उसके बाद chirag paswan ने लंबी लड़ाई लड़ी और एक बार फिर पावरफुल स्थिति में आ गए। लेकिन अब एक बार फिर से चर्चा होने लगी है कि chirag paswan की पार्टी टूट जाएगी, chirag paswan के तीन सांसद उनका साथ छोड़ देंगे, क्योंकि एक तो जीजा और साला हैं, यानी chirag paswan और उनके जीजा जी अरुण भारती हैं। वैसे में वो रिश्तेदार हैं तो शायद वो दोनों साथ रहेंगे, लेकिन जो बाकी तीन हैं यानी राजेश वर्मा जो खगड़िया के सांसद हैं, शांभवी चौधरी जो समस्तीपुर की सांसद हैं और और नीतीश सरकार के मंत्री जो हैं अशोक चौधरी, उनकी बेटी हैं। और तीसरी जो वैशाली की सांसद हैं वीणा देवी, जो पहले भी इस जब टूटी थी पार्टी तो उस वक्त भी उन्होंने चिराग का विरोध किया था और अलग हो गई थी चिराग से। तो ऐसी स्थिति में इन तीन सांसदों के बारे में चर्चा है कि वो छोड़ देंगे पार्टी chirag paswan का साथ और बीजेपी के साथ चले जाएंगे। ये संभावना बार बार आरजेडी जता रही है। आरजेडी के विधायक मुकेश रोशन साफ तौर पर पिछले दिनों कह रहे थे कि बीजेपी की ये आदत रही है, बीजेपी अपने सहयोगी दलों को तोड़ने का काम करती रही है। उन्होंने कहा कि इससे पहले भी वीआईपी के तीन विधायकों को बीजेपी ने तोड़ लिया था। मुकेश सहनी की पार्टी जो उनकी सहयोगी थी, उनके तीन विधायकों को बीजेपी ने तोड़ा था, याद याद होगा आपको। अ, <clears throat> chirag paswan की पार्टी के पांच सांसद भी तोड़े गए थे, ये भी बताया मुकेश कुमार रोशन ने, जो आरजेडी के विधायक हैं। और अब जो है बीजेपी के द्वारा फिर से पूरा प्रयास किया जा रहा है कि chirag paswan की पार्टी को तोड़ लिया जाए। ये आरजेडी ने शंका जाहिर की है। आरजेडी इस पर जो है शंका जाहिर कर रही है कि बीजेपी की ये शुरू से जो नीति रही है और ऐसी स्थिति में बीजेपी chirag paswan की पार्टी को फिर से तोड़ सकती है। तो इस मसले पर आरजेडी के जो प्रवक्ता हैं मृत्युंजय तिवारी का बड़ा बयान भी आया है। मृत्युंजय तिवारी क्या कुछ कह रहे हैं, इस पर स्पष्ट तौर पर सफाई देते हुए दिख रहे हैं कि क्यों आखिर आरजेडी ऐसा कह रही है। तो मृत्युंजय तिवारी का बयान सुन लीजिए, जो आरजेडी के प्रवक्ता हैं।
आप लोगों ने दावा किया है कि chirag paswan की पार्टी टूट जाएगी, लेकिन chirag paswan कह रहे हैं कि बार बार काठ की आंधी है जो नहीं चढ़ेगी।
भाई ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है, ये चर्चाएं हैं, लोग कह रहे हैं। जिस तरह से इसके पहले भी उनके बंगले में आग किसने लगाई थी, तो जो ट्रैक रिकॉर्ड रहा है बीजेपी की जो मंशा रही है क्षेत्रीय दलों को समाप्त करना, तो वो कर सकती है, ये अनुमान लगाया जा रहा है। और भादों के बाद वैसे भी एनडीए में भारी भगदड़ मचेगी। अब आगे आगे देखिए क्या होता है। काठ की हांडी नहीं चढ़ती है, लेकिन बीजेपी तो इसके पहले भी चाहे बंगाल हो, चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे मध्य प्रदेश हो, कई जगहों पर ये काम कर चुकी है, इसलिए ये कयास लगाए जा रहे हैं।
आप लोग भी पार्टी एक तारीख को धरना प्रदर्शन पूरे बिहार में करेंगे।
ने एक सितंबर को पूरे राज्य भर में बिहार में धरना प्रदर्शन होगा। जो आरक्षण का दायरा बढ़ाया गया था उसको नौवीं अनुसूची में डालने की मांग को लेकर के ये बात लगातार हमारी पार्टी, हमारे नेता श्री tejashwi yadav जी कर रहे थे। अब सड़कों पर उतरकर हल्ला बोल होगा, आंदोलन होगा और केंद्र सरकार से जो लगातार मांग हो रही थी उसको अब सड़कों पर उतरकर सारे प्रखंडों में, सारे राज्य में ये आंदोलन चलेगा।
तो सुना आपने कि आरजेडी के प्रवक्ता क्या कुछ कह रहे हैं। आरजेडी के प्रवक्ता साफ तौर पर कह रहे हैं कि जिस तरह से <clears throat> chirag paswan को याद रखना चाहिए कि उनके बंगले में आग लग चुकी है, पहले भी उनके सांसदों को तोड़ा गया है, कई स्थान पर बीजेपी ये काम कर चुकी है, अपनों में तोड़फोड़ का काम कर चुकी है। वैसे स्थिति में ये कयास बहुत ज़बरदस्त तरीके से लगाए जा रहे हैं कि बीजेपी chirag paswan की पार्टी को तोड़ देगी, उनके सांसदों को तोड़ देगी और अपने में पार्टी में मिला लेगी। क्योंकि जिस तरह से chirag paswan इस, इस इन दिनों लगातार बयानबाजियां कर रहे हैं, झारखंड में चुनाव लड़ने का भी दावा उन्होंने ठोक दिया है और ऐसी स्थिति में पार्टी के स्टैंड के साथ बार बार विपरीत तरीके से खड़े हो रहे हैं। चाहे अभी हाल फिलहाल में बात करें जातीय जनगणना का मसला जो लगातार तेजी से उछल रहा है, जातीय जनगणना की लगातार चर्चा हो रही है, उस पर chirag paswan खड़े हो गए हैं साथ में, अगर कहा जाए यूँ कहें कि विपक्ष के साथ, और chirag paswan ने जातीय जनगणना का समर्थन कर दिया है, जबकि केंद्र सरकार इसे कराने के पक्ष में नहीं है, नहीं दिखती है। तो ऐसी स्थिति में chirag paswan पर बीजेपी की नज़र टेढ़ी हो गई है, ये एक मानना है विरोधियों का। और ऐसे में विरोधी बार बार ये दांव चल रहे हैं कि chirag paswan की पार्टी टूट जाएगी, chirag paswan के तीन सांसद उनका साथ छोड़ देंगे और चिराग जीजा जी के साथ अकल अलग थलग फिर से पड़ जाएंगे। हालांकि चिराग के सांसद इसमें बार बार सफाई दे रहे हैं, चिराग के सांसद बार बार कह रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये विरोधियों की चाल है। और कहीं ना कहीं chirag paswan जब कल पटना पहुंचे तो उन्होंने जो बयान दिया उसमें उन्होंने साफ तौर पर चाचा पर इशारा किया और चाचा को उन्होंने नसीहत दे डाली, यानी चाचा पशुपति कुमार पारस की तरफ उनका इशारा था कि उन्हीं की तरफ से ये सब कुचक्र रचा जा रहा है और अफवाह फैलाई जा रही है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, उनकी पार्टी एकजुट है, उनके सांसद एकजुट हैं और ऐसी कोई तोड़फोड़ होने वाली नहीं है। यानी chirag paswan की तरफ से और chirag paswan के सांसदों की तरफ से लगातार ये सफाई भी दी जा रही है कि उनकी पार्टी एकजुट है और ऐसी कोई तोड़फोड़ होने वाली नहीं है, पार्टी में कोई टूट फूट मचने वाली नहीं है। लेकिन सियासत है और सियासत में पिछला रिकॉर्ड जो है chirag paswan के खिलाफ रहा है। chirag paswan की पार्टी टूटी थी उस वक्त भी और चाचा इसमें उन्होंने बड़ी भूमिका निभाई थी और एक बार फिर चाचा की नज़दीकियां बीपी बीजेपी के साथ दिख रही है, बीजेपी के साथ उनकी तस्वीरें आती है बीजेपी के बड़े नेताओं के साथ, और ये चर्चा होने लगती है कि बीजेपी के साथ अब जो है चाचा की नज़दीकियां बढ़ रही हैं और चिराग की दूरियां बढ़ रही हैं। ऐसी स्थिति में अब क्या होगा बिहार की सियासत में? क्या chirag paswan के पांच सांसद सचमुच टूट जाएंगे?
क्या वो जो तीन सांसद जिनकी चर्चा हो रही है वो अलग हो जाएंगे? तमाम तरह के कयास लग रहे हैं और इन कयासों पर अगर यूं कहा जाए कि आग में घी डालने का काम कर रही है तो वो tejashwi yadav की आरजेडी, और आरजेडी <clears throat> पूरी तरह से नज़रें बिछाए बैठी है कि chirag paswan की पार्टी में अगर कैसा ऐसा कुछ होता है तो आरजेडी भी तैयार है, chirag paswan साथ छोड़े चले आए आरजेडी के साथ, बीजेपी का साथ छोड़ दे, और ऐसी स्थिति में tejashwi yadav की पार्टी आरजेडी उनका स्वागत करेगी। अब आगे आगे देखिए सियासत है और सियासत में होता है क्या, लेकिन फिलहाल chirag paswan के तीन सांसदों के टूटकर बीजेपी में शामिल होने की चर्चा तेज है और इसमें tejashwi yadav की पार्टी खूब मजे ले रही है। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।